थाने के सामने हुई चैन स्नेचिंग के मामले में आकरोशित अधिवक्ताओं एसपी को सौपाग्यापन आपको बता दें कि रिवा शहर के सिविल लाइन थाने के ठीक सामने और पुलिस अधिच्छक कारेले से 100 मीटर दूर दिन दाढ़े हुई चैन स्नेचिंग की वारदात का चार दिन बाद भी खुलासा नहों पाने के चलते दो लाख रुपए कीमती सोने की चैन तोड़कर फरार हो गए थे जिसके बाद उन्होंने घटा की शकाय सिविल लाइन थाने में दर्ज कराई थी अधिवक्ताओं कि वारदात के चार दिन बाद भी पुलिस पूरी तरे खाली हाथ है जिसके चलते पुलिस अजिचक कारेले विवेक सिंग से मिलकर वारदात का खुलासा जल्द करने की मांग की गई है उन्होंने कहा कि जब अदिवक्ताइं ही नहीं सुरक्षित हैं तो महिलाएं कैसे सुर करी है वूची के थार्तम में हम लोग इसकी साथ टूमने आए थी उसमें कुछ परवाइद की जाए इसके लिए हम दोगों ने क्या पर्ण दिया दिया कि अधिक्षक महुदर ने अक्सासन दिया कि जल्दी से ही अन्होंने हमारे सामने ही पुण लगाया थाना प्रभारी को और असासन दिया कि हम अभी उसमें भी बेचना नहीं है बहुत जल्दी हम उसको पोचके और आपके सामने वो चाहिनों प्लब कराएंगे उन्हों ने यह भी कहा कि यूपी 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 जितनी भी तीम है सब को हमारे सामने उन्हों भी लगा है और असासन दिया कि जल्दी हम चैनिस रेचर को पकड़के करवाई करेंगे उसका नंबर प्लेट नहीं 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 सुरचित तो नहीं अभी अधिवक्ता है सुबह मार्निंग बाग में निगले थे ही सुपोश्टे कोई दिक्कत नहीं है फिर विव उनके साथ तो फिर महिला है कहां से सुरचित था है उनका तो कोई अस्वासन ने उन्होंने रिपोर्ट दज कर ली अब ठीक है एक अस्वासन ने पुलिस रहते हुए कि हम इसमें विवेचना करें जोड़ें लेकिन अभी अस्वासन हम लोग मिले हैं तो उन्होंने अस्व का पुछिस में करवाई करेंगा अगर उन्होंने चाह लिया तो कोई दिकत नहीं है मिलने में मुझे तो कोई मुझत मसाल कर देगा